पांच सीटों पर Rajyasabha के, के लिए चुनाव होना है, जिसको लेकर के अब राजनीतिक गलियारों में हलचल मची हुई है। पहले जदयू पार्टी को लेकर चर्चाएं काफी तेज थी, लेकिन अब तो आरजेडी में महासंग्राम छिड़ गया है। पूरा मामला क्या है जानने के लिए हमारे साथ सहयोगी राजमोहन तिवारी हैं। राजमोहन, जिस तरीके से अभी आरजेडी को लेकर के चर्चाएं होने लगी हैं, क्या है इसकी वजह और क्यों हो रही हैं चर्चाएं?
देखिए, कल मंगलवार को राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश और राष्ट्रीय संसदीय बोर्ड की बैठक होनी थी और बैठक के बाद जो तस्वीरें निकल कर आई उसके बाद से ही आरजेडी में बवाल देखने को मिल रहा है। कहिए कि एक तरह से संग्राम छिड़ गया है। और किसको लेकर? तेजस्वी यादव, तेज प्रताप यादव या फिर misa bharti. देखिए, अब तक जो भी हम देखते आ रहे थे ये साफ नजर आता था कि राष्ट्रीय जनता दल को लीड करने वाले तेजस्वी यादव हैं। तेजस्वी यादव जो कहते हैं वही होता है, भले ही पिता मुहर लगाते हैं, लेकिन बात अब tejashwi yadav की चलती है। लेकिन लग रहा है कि rajya sabha chunav को लेकर आरजेडी में ऐसा नहीं हो रहा है। संसदीय बोर्ड की बैठक थी, किसी भी पार्टी के लिए संसदीय बोर्ड की बैठक से बड़ी कोई बैठक नहीं होती है।
नहीं,
lalu yadav अस्वस्थ हैं, दिल्ली में हैं, जाहिर है यहां पर बिहार में आरजेडी को लीड करने वाले tejashwi yadav हैं। tejashwi yadav दिल्ली से पटना आते हैं लेकिन बैठक में नहीं जाते हैं, दस सर्कुलर आवास चले जाते हैं, यानी कि घर चले जाते हैं। तस्वीर जब निकलती है बैठक की तो पता चलता है कि राबड़ी देवी, जिस कुर्सी पर लालू प्रसाद यादव बैठते थे उस पर राबड़ी देवी बैठी थी और उनके बगल में जिस कुर्सी पर tejashwi yadav बैठते थे उन पर ते, उस पर तेज प्रताप बैठे हैं और उनके बगल में misa bharti. सवाल यह भी था कि संसदीय बोर्ड की बैठक से आखिर जगदानंद प्रदेश अध्यक्ष क्यों चले गए और जब निकले तो किन दो लिफाफों की उन्होंने बात की। उन्होंने कहा बहुत बड़ी खबर देंगे। कौन सी बड़ी खबर देंगे? देखिए, दो सीट पर Rajyasabha भेजना है आरजेडी को। एक सीट तो माना जा रहा है कि misa bharti जाएंगी ही जाएंगी, भले tejashwi yadav वीटो लगाने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। उनका साफ कहना है कि अगर misa bharti को Rajyasabha जाना है तो 2024 में जो लोकसभा का चुनाव है वो उन्हें नहीं लड़ना होगा। देखिए, 2014 में भी जब चुनाव हुए तो पाटलिपुत्रा लोकसभा से misa bharti चुनाव लड़ी, रामकृपाल यादव का टिकट काट के उनको टिकट दिया गया, चुनाव हार गई और उसके बाद 2016 में उन्हें Rajyasabha भेज दिया गया। कहा यह जाता है कि तेजस्वी के कामों में ज्यादा दखल देने लगी थी और तेजस्वी को पसंद नहीं था, तेजस्वी को चेहरा बनाना था, ऐसे में misa bharti को दिल्ली भेजना lalu yadav ने जरूरी समझा।
मजबूरी था।
उसके बाद भी 2019 के लोकसभा चुनाव में भी misa bharti को तेजस्वी यादव टिकट नहीं देना चाहते थे पाटलिपुत्रा से, फिर भी उन्होंने जबरदस्ती टिकट लिया, फिर चुनाव लड़ी, फिर चुनाव हार गई। लेकिन बावजूद rajya sabha की सदस्य हैं तो बनी थी, लेकिन अब कार्यकाल समाप्त हो रहा है, फिर से जाने की बारी है। तेजस्वी का कहना है कि misa bharti की जगह किसी और को Rajyasabha भेजा जाए जो राजद के कार्यकर्ता हैं, ताकि कार्यकर्ताओं में भी जोश बने और परिवारवाद से जो उन पर लगातार आरोप लगते रहे उससे भी उन्हें छुटकारा मिले। लेकिन देखिए, लालू प्रसाद यादव दिल्ली में कहाँ रहते हैं? misa bharti के घर। तो दिल्ली में एक आवास तो चाहिए लालू परिवार को। misa bharti लगातार लालू प्रसाद यादव की सेवा करते रही हैं, लालू प्रसाद यादव उनसे लगातार जुड़े रहे हैं। ऐसे में misa bharti का टिकट काटना तेजस्वी के लिए तो मुमकिन नजर नहीं आ रहा है। तो इतना तो कंफर्म है कि misa bharti Rajyasabha जाएंगी, भले तेजस्वी कुछ भी चाहे। यानी कहिए तेजस्वी की चाहत यहां पर काम नहीं आई है। तेजस्वी चाहते थे कि misa bharti एक कमिटमेंट दे दें कि अगर हम rajyasabha जाएंगे तो 2024 का लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे, लेकिन misa bharti दिल्ली से पटना आती हैं, संसदीय बोर्ड की बैठक में हिस्सा लेती हैं, तेज प्रताप भी रहते हैं और कहा जाता है कि दो नामों को लालू प्रसाद यादव को भेजा गया है, मतलब दो नाम थे, दो नामों के लिए, लेकिन चार पांच नामों को भेजा गया है। misa bharti का नाम तो निश्चित है कि होगा होगा, लेकिन दूसरे सीट पर क्या होगा, दूसरे सीट पर कौन जाएगा? देखिए, इसी वजह से tejashwi yadav संसदीय बोर्ड की बैठक में शामिल नहीं हुए, क्योंकि वो जिनको जिनको भेजना चाहते थे शायद उनकी बातों पर लालू प्रसाद यादव ने या राबड़ी देवी ने कोई संज्ञान नहीं लिया, कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। और सबसे बड़ा सवाल तेज प्रताप यादव को लेकर रहा। तेज पर देखिए, jagdanand singh पहले कार्यालय आए थे बैठक में शामिल होने, लेकिन जैसे ही तेज प्रताप यादव को देखते हैं वो निकल जाते हैं। निकलते हुए वे कहते हैं कि मेरे पास दो लिफाफे हैं, बड़ी खबर आपको देंगे। आखिर दो लिफाफे कौन से हैं? क्या फिर से इस्तीफा देने की पेशकश करेंगे क्या jagdanand singh? एक बार और सूत्रों से खबर मिली थी कि इस्तीफा देने जा रहे हैं, दिए या नहीं दिए ये खबर बाहर तक नहीं आई। संसदीय बोर्ड की बैठक में tejashwi yadav नहीं रहे, jagdanand singh नहीं रहे और उसके बाद संसदीय बोर्ड की बैठक से कई नामों को प्रस्तावित करके भेजा गया। लालू प्रसाद यादव को अधिकृत किया गया कि rajyasabha कौन जाएगा ये वही तय करे और इसको लेकर एक प्रेस रिलीज भी जारी की गई, लेकिन देर रात उस प्रेस रिलीज को रद्द कर दिया गया। देखिए, संसदीय बोर्ड की बैठक में चर्चा क्या हुई? यही हुई होगी कि कौन-कौन जाएंगे, चार पांच नामों को अधिक आ, आगे भेजा गया होगा और अधिकृत किया गया कि लालू प्रसाद यादव इसको आ, इस पर मुहर लगाएंगे।
सलाह लिया गया होगा।
जाहिर बात है लालू प्रसाद यादव पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं तो मुहर तो उन्हीं को लगाना है, उनके बिना हस्ताक्षर के तो किसी को कोई सिंबल मिलने वाला नहीं है। तो ऐसे में कोई बड़ी ये घोषणा या कोई बड़ी प्रेस रिलीज नहीं थी तो आखिरकार फिर इसे रद्द क्यों कर दिया गया? क्या केवल तेजस्वी यादव के नहीं होने के कारण रद्द कर दिया गया? यह भी बड़ा सवाल है। अब देखिए, दूसरे नाम की चर्चा कर लेते हैं कि दूसरा कौन आरजेडी से राज्यसभा जाएगा। misa bharti का कंफर्म लग रहा है, कई नाम चर्चा में, कपिल सिब्बल उनका भी नाम चर्चा में काफी रहा, बाबा सिद्दीकी उनका भी नाम चर्चा में काफी रहा, एक पूर्णिया के खान जी हैं उनका भी नाम काफी चर्चा में रहा, एक वैश्य समाज के आते हैं उनका भी नाम काफी चर्चा में आ गया है। लेकिन जाएगा कौन? देखिए, तेजस्वी यादव हाल में दिल्ली में शरद यादव की पार्टी का उन्होंने विलय कराया था अपनी पार्टी में। तेजस्वी यादव का कहा जाता है कि कहीं ना कहीं शरद यादव के प्रति सॉफ्ट कॉर्नर था, क्योंकि शरद यादव की पार्टी का कोई जनाधार नहीं था कि विलय कराना इतना आवश्यक था, नहीं भी कराते तो क्या हो जाता। लेकिन शायद शरद यादव को ऐसा लगा हो कि पार्टी में विलय करा देंगे, तेजस्वी का हाथ रहेगा तो फिर से राज्यसभा चले जाएंगे, क्योंकि उन्होंने एक वीडियो में खुद दुखड़ा गया था कि उनके पास रहने के लिए आवास नहीं है, काफ़ी कुछ समस्याओं से जूझ रहे हैं, उम्र भी हो गई है। तो शायद उन्हें इस बात की उम्मीद थी कि तेजस्वी यादव के हाथ उनके ऊपर आने से शायद वो राज्यसभा चले जाएं, लेकिन ऐसा होता मुमकिन नजर नहीं आ रहा है। तेजस्वी यादव की बातों को शायद लालू प्रसाद यादव ने इग्नोर कर दिया है और अब कहा जा रहा है कि बिहार में भी हो सकता है कि आगे चलकर आपको आरजेडी के बीच में एक लंबी खींचतान देखने को मिली। कौन सी खींचतान? वही खींचतान जो यूपी में मुलायम सिंह और अखिलेश यादव के बीच देखने को मिली थी। हो सकता है इसकी कोई अभी आधिकारिक बात तो हम नहीं कह सकते हैं कि हो ही जाएगा, लेकिन हालात कुछ ऐसे ही बने हैं। देखिए, बिहार में पांच सीटों पर राज्यसभा के चुनाव होने, दो सीटों पर आपको उम्मीदवार तय करने हैं, और तेजस्वी यादव कहाँ चले गए? London. London चले गए। कार्यक्रम है 25 साल बाद भारत का भविष्य, भारत कैसा होगा, उस कार्यक्रम में शामिल होंगे। और भी कई बड़े बड़े नेता हैं, और राज्यसभा सांसद आरजेडी के मनोज झा भी गए, पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद भी गए, तो बहुत बड़े बड़े और लोग भी उसमें जा रहे हैं पार्टिसिपेट करने। तो अब तेजस्वी तो पहुंच गए London, राज्यसभा को लेकर चर्चा छिड़नी थी, प्रेस रिलीज एक जारी हुई, वो रद्द हो गई। अब सवाल यही है कि हो क्या रहा है। तेज प्रताप यादव जो संसदीय बोर्ड के सदस्य नहीं हैं, वो बैठक में शामिल हो गए। आखिरकार ये चल क्या रहा है? तेज प्रताप वहां पहुंचते हैं, उनके छात्र जनशक्ति परिषद के जो कार्यकर्ता है वो नारेबाजी करते हैं, फूल माला पहनाते हैं, तेज प्रताप का चेहरा मुस्कुराता हुआ नजर आता है। एक बार मुझे याद है कि तेज प्रताप यादव ने राज्यसभा की भी बात कही थी, तो क्या तेज प्रताप यादव भी चाहते हैं क्या राज्यसभा जाना?
2019 2019
राज्यसभा राज्यसभा जाना चाहते हैं क्या? यह भी एक बड़ा सवाल है कि तेज प्रताप यादव या misa bharti दोनों के दोनों चले जाएं, क्या यह भी चर्चा का विषय है क्या? देखिए, जिस प्रकार से अभी वर्तमान हालात हैं आरजेडी के, उसे देखें तो तेज प्रताप यादव अगर दिल्ली चले गए तो तेजस्वी के लिए आसानी होगी, उसके उनके लिए कोई बड़ी मुसीबत की बात नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार से तेज प्रताप यादव रुक रुक कर पार्टी संगठन को लेकर बयान देते हैं, jagdanand singh को लेकर बयान देते हैं, और जो एमएलसी हैं सुनील सिंह उनको लेकर बयान देते हैं, फिर से जो और भी कई लोग हैं उनको लेकर बयान देते हैं पार्टी संगठन के बड़े बड़े नेताओं को, तो ऐसे में लगातार तेजस्वी यादव असहज हो जाते हैं उनके बयानों से, जवाब देना नहीं बनता है। पत्रकारों पर कुछ दिन पहले एफआईआर ठोक दिए थे, तो इस प्रकार के कई चीज़ें जो हैं वो घटी हैं तेज प्रताप के द्वारा। तो अगर उन्हें दिल्ली भेज भी दिया जाए तो मुझे नहीं लगता कि तेजस्वी उससे असहज होंगे। तेजस्वी के लिए अच्छी बात है कि तेजस्वी के राजनीति से तेज प्रताप यादव दूर हो जाए, बिल्कुल दूर हो जाए। अभी हाल में देखिए तेज प्रताप यादव को जगह जगह घूम रहे हैं, विधानसभा में आरजेडी विधायकों को लगा देते हैं, बीच गांव फोन और कहते हैं कि तुम्हारे क्षेत्र में काम नहीं हुआ, देखो ये लोग सुना रहे हैं। ऐसे में देखिए क्या होता है, आप पर्सनली या अकेले में एकांत में बैठकर अगर अपने विधायक को ये बात कहेंगी भी तो हो सकता है वो आपकी बातों को सुने, लेकिन आप पब्लिकली जब इस तरह से बात करते हैं तो आपके विधायक पर सवालिया निशान उठते हैं कि क्या उसने काम नहीं किया, क्या वो जनता के बीच नहीं जाता है कि तेज प्रताप यादव को फोन करना पड़ता है, तेज प्रताप यादव बता रहे हैं। ये सब तरह की कई सवालें उठती हैं और ये दो तीन दिन पहले की घटना है और ऐसे में निश्चित तौर पर आरजेडी के लिए ये फायदेमंद नहीं होगी, ये नुकसानदायक है।
ये अभी हाल ही घटनाक्रम में घटा है।
तो हो सकता है कि ये भी चर्चा हो कि misa bharti के जगह तेज प्रताप यादव को भेज दिया जाए, लेकिन misa bharti के जगह तेज प्रताप यादव को भेजा जाए इसकी गुंजाइश बहुत कम है। तो अगर भेजना होगा तेज प्रताप को तो, तो दोनों सीट जाएंगी, नहीं तो पहला प्रेफरेंस तो misa bharti है, ये कंफर्म है, वो जाएंगी ही जाएंगी,
कहीं misa bharti 2024 में लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहती हो तो?
तब भी वो जाएंगी, तब भी वो जाएंगी, वो rajya sabha में रहेंगी, इतना साफ नजर आता है। तेज प्रताप यादव भले ही बैठक में शामिल हो गए, भले ही जिंदाबाद के नारे लगा दिए गए, भले ही शेर आया शेर आया के नारे लगा दिए गए उनके लिए, उनके कार्यकर्ताओं के द्वारा जो जनशक्ति परिषद के हैं, लेकिन उससे आप तेजस्वी के कद को छोटा नहीं कर पाएंगे। आरजेडी में अगर किसी का भी सबसे बड़ा कद है बिहार में, लालू प्रसाद यादव का नाम तो है ही, लेकिन तेजस्वी यादव ही लीड कर रहे हैं ना, तेजस्वी यादव के नाम पर ही अब वोट मिलता है ना।
अच्छा,
अब lalu yadav के नाम पर आपको जो आपके जनाधार बना था वो बना है, लेकिन अगर आपको आज युवा वोट करता है तो वो tejashwi yadav के नाम पर वोट करता है। तो अब देखना होगा कि दूसरी सीट पर आखिरकार किसे भेजा जाता है।
आखिर lalu yadav दिल्ली में अभी भी misa bharti के घर पर ही हैं और misa bharti अगर संसदीय बोर्ड के कार्यवाही में अगर सम्मिलित होती हैं, शामिल होने आती हैं, शामिल होती हैं, तो ऐसे में ये भी तो उम्मीद लगाया जा सकता है कि lalu yadav से पहले वो बात करके आई होंगी।
देखिए, निश्चित तौर पर इसमें कोई शंका नहीं है कि misa bharti rajya sabha नहीं जाएंगी, वो तो जाएंगी ही जाएंगी। चर्चा दूसरे सीट को लेकर है कि दूसरे सीट पर कौन जाएगा। पहले कपिल सिब्बल का नाम चला, कांग्रेस के नेता हैं, बाबा सिद्दीकी महाराष्ट्र में मंत्री रह चुके हैं, गोपालगंज के ही आते हैं, काम भी करते हैं गोपालगंज में, अपना कुछ ना कुछ लोगों के कल्याण के लिए करते रहते हैं। फिर पूर्णिया के खान जी का नाम आ जाता है, नया में एक वैश्य समाज का नाम चल रहा है। भेजना तो किसी एक को ही है। तेज प्रताप यादव इतने गदगद हो जाते हैं एक पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक में शामिल होकर, और ऐसे में सवाल तो उठते हैं कि भैया आरजेडी में चल क्या रहा है, इतने बड़े।
जब संसदीय बोर्ड की बैठक है और एक विधायक शामिल होते हैं,
अगर देखा जाए आज के समय में तो तेज प्रताप यादव का कद एक विधायक का है, पूर्व मंत्री भले रहे हैं, लालू प्रसाद यादव के बेटे हैं, इसलिए वो अपना मनमाना रवैया अपनाए रहते हैं। राबड़ी देवी के साथ उस बैठक में शामिल हुए, ऐसा नहीं है कि अचानक घुस गए, राबड़ी देवी के साथ वो आए और बैठक में शामिल हुए। राबड़ी देवी अध्यक्ष, समझिए एक तरह से अध्यक्षता कर रही थी उस बैठक की, उस बैठक की जिसका कभी लालू प्रसाद यादव किया करते थे, लेकिन उस बैठक में संसदीय बोर्ड के सदस्य तेजस्वी यादव नहीं रहे, जो कि बिहार में आरजेडी को लीड कर रहे हैं, नेता प्रतिपक्ष है, उन्हीं के इशारों पर भी पूरा आरजेडी चल रहा है और प्रदेश अध्यक्ष भी शामिल नहीं होते, तो सवालिया निशान तो उठेंगे ही ना, और बिल्कुल उठे हैं।
पार्टी चल रही है।
और ऐसे में आगे क्या होगा आरजेडी में, ये कहना बड़ा मुश्किल हो गया है। और जो चर्चा अभी जेडीयू को लेकर चल रही थी कि एक सीट को लेकर बड़ा खटपट है, ललन सिंह आरसीपी सिंह लड़ रहे हैं, लेकिन आरजेडी में तो उससे बड़ा कला देखने को मिल गया। अब इससे बड़ा कला क्या होगा? पार्लियामेंट की बोर्ड की बैठक में तेजस्वी यादव नहीं गए, उनकी कुर्सी पर तेज प्रताप यादव बैठे थे, तेज misa bharti मौजूद थी, लेकिन अभी तक कुछ भी समझ में नहीं आया कि आखिरकार दूसरे सीट की लड़ाई है या misa bharti की लड़ाई है।
और अब तेजस्वी यादव और अब तेजस्वी यादव इंडिया से बाहर हैं।
अब इंडिया से बाहर London में है, अगर हमको लगता है कि अब अधिसूचना जारी होने के बाद ही आएंगे और उस समय अब देखना होगा कि आगे क्या होता है।
हालांकि आरजेडी में मचे घमासान पर पूरा दृश्य जो है वो राजमोहन ने स्पष्ट कर दिए हैं। देखना है कि आरजेडी को लेकर के क्या कुछ फैसला लिया जाता है और कौन कौन से वो दो चेहरे हैं जिसे Rajyasabha भेजा जाएगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।